अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कुर्रतुलैन और आप देख रहे हैं Property Expo, जो कि पाकिस्तान का number one property YouTube channel, जिसमें हम आपके लिए लेकर आते हैं पाकिस्तान भर से प्रॉपर्टी की news updates, project reviews and best investment opportunities. जी व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे। कुर्रतुलैन को दुआओं में याद रखा करें। व्यूवर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक है जी, ये टॉपिक इसलिए ऐड किया क्योंकि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, कॉल्स आ रही थी और कमेंट सेक्शन में भी बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे। ये जो ring road के मंसूबा जो डिले होने के बाद जो ये मसले मसाइल पेश आए हैं, उसके बाद बहुत ज़्यादा लोगों की कॉल्स आ रही हैं कि बताएं कि इन इस मसले के बाद किन सोसाइटीज़ के ऊपर अफेक्ट पड़ रहा है, किन सोसाइटीज़ में। तो आज का हमारा यही टॉपिक है कि ring road के ऊपर ये जो मसला पेश आया है, इसके बाद किन सोसाइटीज़ को फ़र्क पड़ने वाला है इससे। तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। टॉपिक की तरफ जाने से पहले सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हुए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किया करें। कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन से भी ज़रूर आगाह किया करें। और इसके बाद आपसे आज का क्वेश्चन भी है मेरा कि आप लोगों ने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों ने फ़र्स्ट इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में कब की थी और कहाँ की थी, ये आप लोगों ने मुझे ज़रूर बताना है और आप लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा था ये भी। और जैसे कि आप सबको पता है कि जो कि इन्वेस्टिगेशन हुई थी ring road के ऊपर, तो उसके बाद काफ़ी सारी सोसाइटीज़ के नाम आए जिनको मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है, लेकिन अभी मैं आपको रिमाइंड करवा देती हूँ। एक आया था जी ब्लू वर्ल्ड सिटी का, कैपिटल स्मार्ट सिटी का, नोवा सिटी, आईसीएचएस का भी इन्होंने ऐड किया है। स्टार्टिंग में इन्होंने कुछ सोसाइटीज़ के नाम लिए थे, छः सात सोसाइटीज़ के, फिर अभी दोबारा से जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन होती जा रही है तो कुछ मज़ीद सोसाइटीज़ को भी इन्होंने ऐड किया है। सो इन्होंने जी रुडन इनक्लेव का भी कहा है, I C H S, Nova, Blue World City, Capital Smart City, ये जितनी सोसाइटीज़ हैं, टॉप सिटी का इन्होंने भी नाम लिया है। उसके अलावा इन्होंने एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी का नाम लिया है और छोटी मोटी और सोसाइटी जो इतनी वेल नॉन नहीं है उनके भी नाम लिए हैं जो कि ring road के पास पास से ही बताई जा रही थी। तो लिस्ट मैं शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं किन सोसाइटीज़ पे। तो आज वैसे भी हमने बताई हुई अपनी पहली वीडियो में ये सारी डिटेल्स, बट आज हम टू the point बात करेंगे कि किन सोसाइटीज़ को फ़र्क पड़ेगा, पड़ेगा भी या नहीं पड़ेगा। सबसे पहले उन सोसाइटीज़ पे बात कर लेते हैं जिन पे ring road के ये, ये जो मंसूबा जो डिले होने या कैंसिल होने या जो जो भी सिचुएशन हुई है, इससे किस सोसाइटी को फ़र्क नहीं पड़ेगा। सबसे पहले तो एक बहुत ही वेल नॉन सोसाइटी है टॉप सिटी वन। मुझे तो वैसे देखें जब एक हुकूमत की तरफ से चीज़ें आई थी तो डेफिनेटली हर बंदा कहता है कि आया है, नाम आया है, तो डेफिनेटली कोई ना कोई कंट्रोवर्सी तो होगी। बट ये कि जहाँ तक मुझे लगता है, ये जो जितनी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ, ये मैं अपना ओपिनियन शेयर कर रही हूँ। फ्यूचर में क्या होता है, क्या देखा जाता है, लेकिन राइट now जो इन सोसाइटीज़ के जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी सिचुएशन के मुताबिक अगर बात की जाए या अपनी ऑब्जर्वेशन, ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, आप एग्री डिसएग्री भी कर सकते हैं, आप अपने ओपिनियन से भी मुझे आगाह कर सकते हैं। लेकिन हम जो देख रहे हैं, जो ऑब्जर्व कर रहे हैं राइट now आज के दिन, फ्यूचर तो किसी ने अभी देखा नहीं है तो यहाँ पे तो बड़े बड़े लोग फ्यूचर भी बता रहे होते हैं, लेकिन फ्यूचर की बात तो साइड पे है, लेकिन अभी राइट now बात करते हैं, क्योंकि आजकल लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, दो चार साल के ऊपर रख के इन्वेस्टमेंट करें तो दो चार साल के अंदर क्या सिचुएशन होने वाली है उस पर हम भी थोड़ा सा अपना तजज़िया देना पसंद करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो जो सोसाइटी को फ़र्क नहीं पड़ने वाला वो है जी टॉप सिटी। मुझे हैरानगी भी हुई थी कि इसका <laughs> नाम क्यों लिया है, लेकिन बेचारे पहले ही बड़े पिसे हुए थे, बड़ी मुश्किल से एन हुई थी, तो शायद इसलिए इनको इनको भी रगड़ दिया है। एनी how देखें यहाँ पे बिल्कुल एयरपोर्ट के साथ ये बिल्कुल सोसाइटी है, बल्कि एयरपोर्ट के अंदर ही है uh, इनका जो अटैच्ड है वॉल, और कश्मीर हाईवे एम टू ये सारे इनके मतलब साथ अटैच है, तो इनको तो कोई फ़र्क पड़ना ही नहीं था, इनको तो कोई ज़रूरत है ही नहीं रिंग रोड की, बने ना बने कुछ भी। और सेकंड बात यह है कि ये तो सोसाइटी फुली सोल्ड है, रीसेल पे है, डेवलप सोसाइटी है, लोग रह रहे हैं, यहाँ से लोग अपना चाम पैसा जो इन्वेस्टमेंट रिटर्न्स निकाल चुके हुए हैं, तो इनको तो कोई फ़र्क पड़ना ही नहीं है। तो ये तो कोई सोचे भी ना कि टॉप सिटी के इन्वेस्टर जो हैं वो बिल्कुल रिलैक्स हो जाएँ, यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। सेकंड uh, है व्यूअर्स, जो सोसाइटी बहुत बड़ी सोसाइटी है, बहुत नामवर सोसाइटी है, आप सब जानते हैं उसको, कैपिटल स्मार्ट सिटी। ये वो सोसाइटी है जिसको फ़र्क पड़ेगा भी और नहीं भी पड़ेगा। वो कैसे देखें, एक तो uh, इसके जो डीलर हजरात हैं वो तो जब इसको बहुत ज़्यादा रिंग रोड के ऊपर कैश करके इवन के गेम चेंजर के नाम पे इसको सेल किया जा रहा था, जो कि चक्री रोड की जो कैपिटल स्मार्ट सिटी सोसाइटी है। तो यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि कैपिटल स्मार्ट सिटी ने जो सोसाइटी वाले खुद हैं ऑनर, ठीक है, जो ऑन कर रहे हैं, उन्होंने कभी इस चीज़ को यूटिलाइज़ नहीं किया कि रिंग रोड से हम रिंग रोड को नाम दे के उन्होंने अपनी सोसाइटी को कभी प्रमोट नहीं किया। बट उनके डीलर हजरात ने हमेशा रिंग रोड को एक रख कर और सारी मतलब वो जो हाइप क्रिएट की, ring road game changer, ring road के बनने के बाद ये हो जाएगा। इवन के डीलर हजरात ने तो ये भी बता दिया था कि कौन से ब्लॉक्स के पास से, कौन से गेट से ये इनका जो कि इंटरचेंजेस वगैरह या रिंग रोड गुजर रहा होगा, इस तरह से चीज़ें भी बताई थी। लेकिन ये है कि कैपिटल स्मार्ट सिटी ने कभी उस पर फोकस नहीं किया। वो क्यों नहीं किया उन्होंने रिंग रोड के ऊपर, क्यों नहीं उन्होंने आप अपने आप को यूटिलाइज़ करवाया, इस तरह इंट्रोड्यूस करवाया कि हम लोग इसका बेनिफिट उठा रहे हैं। Basically capital smart city totally dependent है अपने एक्सक्लूसिव इंटरचेंज के ऊपर, और वो उसी को हमेशा कहते रहें, और वो भी अभी उसका आइडिया नहीं है कि कब तक होगा कब नहीं होगा, लेकिन वो एक डिफरेंट टॉपिक है। बट ये कि कैपिटल स्मार्ट सिटी को, हाँ, जो इनके इन्वेस्टर्स थे, डेफिनेटली रिंग रोड बनता है, उधर डिफरेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं, काफ़ी हाइप क्रिएट होती है, काफ़ी बेनिफिट होता है रिंग रोड के साइड के ऊपर। तो इस वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने रिंग रोड को एक रख कर अपने सामने तो उस पर्पज़ से इन्वेस्टमेंट किया था जो कि कैपिटल स्मार्ट सिटी में। हाँ, उनको काफ़ी हद तक मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से फ़र्क पड़ता भी है, और अगर इंटरचेंज बन जाता है तो फिर डेफिनेटली इतना नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप बात करूँ तो किन सोसाइटीज़ को वाकई फ़र्क पड़ने वाला है, चक्री रोड की जो सोसाइटीज़ हैं इनको बहुत फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि इनके जितने डीलर हजरात हैं, मैं सोसाइटीज़ वाले इन्होंने नहीं कहा कि हमें रिंग रोड से ये बेनिफिट होगा, क्योंकि रिसेंटली मैंने एक इंटरव्यू देखा था साद नज़ीर साहब का, और उन्होंने कहा था कि हमारी सोसाइटीज़, जैसे कि ब्लू वर्ल्ड का आपको पता है नाम आया है इसमें, तो ब्लू वर्ल्ड को सब पूछ रहे थे क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स हैं, तो वो पूछ रहे होते हैं कि इसको क्या फ़र्क पड़ेगा। तो साद नज़ीर साहब ने क्लियरली कहा है कि हमारा इस रिंग रोड से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो तो हमारे 10-12 किलोमीटर दूर से गुजर रही है। बट यहीं पे जो इनके डीलर हजरात थे, जो कि अदर सोसाइटीज़ मवीदा है या जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, Abdullah city, capital smart city, जितनी भी चक्री रोड के और मज़ीद काफ़ी सारी सोसाइटीज़ हैं, इन तमाम सोसाइटीज़ को बहुत फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि इनके जो डीलर हजरात ने रिंग रोड को ही रख कर हमेशा इन सोसाइटी को एडवर्टाइज़ किया है, इनको गेम चेंजर के नाम पे ला कर इनको वही दिखा दिखा कर रिंग रोड बनेगा, ये हो जाएगा, यहाँ से इस सोसाइटी के आधा किलोमीटर दूर से ये रिंग रोड गुजर रहा है, इस सोसाइटी के बीच से गुजर रहा है, इस सोसाइटी के सामने रिंग इसका इंटरचेंज बन रहा है। <laughs> तो ये सारी चीज़ें इन्होंने कह कह के चक्री रोड को इन्होंने एक इस्लामाबाद भी बना दिया था, आपको तो पता ही है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो इस्लामाबाद कह सकते हैं, जो रिंग रोड को इस तरह बना सकते हैं, तो वो एंड दी एंड ये है कि ओवरऑल यहाँ पे जो फ़र्क पड़ा है कि जो सोसाइटीज़ वालों ने बननी भी होती ना, उनको इन्होंने बदनाम कर दिया। जो अच्छा काम कर भी रहे थे ना, इनकी वजह से अवाम का उनसे ट्रस्ट टूट गया। और अवाम, अब जाहिर सी बात है, जब एक डाउट आ जाए, ट्रस्ट की बात है ना, लोग इन पे ट्रस्ट कर रहे थे, वो ट्रस्ट की जो एक सिचुएशन थी वो लोगों की इधर उधर हो गई है। और डेफिनेटली ट्रस्ट जब आता है तो सेल परचेज रुक जाती है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसले मसाइल पेश आ जाते हैं। अब उन सोसाइटीज़ का बताऊंगी जिनका वाकई ही वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कहते हैं ना एक एक्सट्रीम लेवल का जिनको फ़र्क पड़ेगा इस रिंग रोड के मंसूबे की वजह से। बेसिकली सबसे पहले तो मैं आपको इनके नाम बताती जाऊँ। एक है जी आई सी एच एस, दूसरी है नोवा सिटी और तीसरी है रूडन इनक्लेव। सबसे पहले बात करूँ आई सी एच एस की, तो आई सी एच एस काफ़ी पुराना प्रोजेक्ट है और ये रिंग रोड पे ही डिपेंडेंट था कि जिस दिन रिंग रोड बनेगी तो हम स्टार्ट होंगे। इवन के जब रिंग रोड का ये जो बिल्डिंग वगैरह ये काम शाम स्टार्ट सुनने में आया कि बनने स्टार्ट हो गया, तो इन्होंने अपने ब्लॉक्स में भी और अपनी डेवलपमेंट भी तेज़ कर दी और ब्लॉक भी लॉन्च कर दिया था आई सी एच एस ने। तो उसी के साथ जो कि रूडन इनक्लेव है, रूडन इनक्लेव तो टोटली ही सेल इस पे हुई है जो रिंग रोड के ऊपर, क्योंकि इसका बताया जा रहा था कि आधा किलोमीटर या जी, मतलब ज़ीरो किलोमीटर के पास से इसका इंटरचेंज होगा रूडन के पास से, जो कि रिंग रोड का। क्योंकि आप हमारे डिटेल रिव्यू में इस वीडियो का रूडन का देख सकते हैं, वहाँ पे जो इसकी एक्चुअल इंटरेस्ट है मैंने दिखाई हुई है प्रॉपरली, टाइम पीरियड भी और वो सारा। तो इसी के साथ जो कि नेस पार्क है वो रूडन को भी डेवलप करी थी, उनके डेवलपर भी हैं और नेस पार्क वाले, और रिंग रोड को भी कर रहे थे। तो आप समझदार हैं यहाँ पे, मैं अब क्या कहूँ, तो फिर शायद इसी वजह से कुछ ज़्यादा ही मसले मसाइल आए। अब डिस्कस करते हैं जी नोवा सिटी, जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुई है, सबसे ज़्यादा जिसको फ़र्क पड़ रहा है इस रिंग रोड के मंसूबे की वजह से। बेसिकली ये टोटली डिपेंडेंट थी रिंग रोड के ऊपर, इसको सेल भी रिंग रोड के ऊपर किया गया था और जो इसकी एंट्रेंस है जो दूसरी वो काफ़ी ख़राब है, आप सबको पता है जैसे, और दूर की भी सोसाइटी है, तो रिंग रोड से इसको काफ़ी बेनिफिट होना था और रिंग रोड को ही इन्होंने नाम इस रिंग रोड को यूटिलाइज़ किया था सेल के अंदर। और फिर उन्होंने अभी तक उस तरह से सेल्स भी नहीं की। और जैसे ही आपको पता है कि इसका जो कि सेल के ऊपर जो इन्वेस्ट के इन्वेस्टर्स के ऊपर जो इस टाइम जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ था वो भी बहुत परेशान है उनको। अच्छा, इसी के साथ आपको बताते चलूँ कि जो कि चौधरी सरवर साहब हैं, पीटीआई के मिनिस्टर जो हैं उन कहा जा रहा है, काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल, काफ़ी सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि ये उनकी सोसाइटी है, उनकी पार्टनरशिप है या उन्हीं का है, तो इस वजह से उन्होंने आके न्यूज़ चैनल पे क्लियर भी किया कि ये मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन लेकिन अपोजिशन जो है वो इस चीज़ पे पक्की हुई हुई है कि ये इन्हीं का है, इन्हीं की वजह से। इवन कि आपको क्लियरली बताऊं तो सारे कह रहे हैं कि ये जो सारा मसला मसाइल क्रिएट हुआ है ना रिंग रोड का, ये नोवा सिटी की वजह से हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इफेक्ट पड़ना है इस नोवा सिटी के ऊपर, क्योंकि ये तो टोटली अब एक कहते हैं ना ज़ीरो पे आ चुकी हुई है इस टाइम। तो अब थोड़ा सा रिंग रोड को भी डिस्कस कर लेते हैं कि काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि कब बनेगा कब नहीं बनेगा। खैर ये तो कोई नहीं कह सकता, लेकिन यहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हैं। देखें जैसे कि आप सबको पता है कि लाहौर का जो रिंग रोड है वो 25 साल पहले स्टार्ट हुआ था, तो अभी तक भी वो टोटली मुकम्मल नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन यहाँ का जो रिंग रोड है आ, हो सकता है कि दो तीन साल में बन जाए, हो सकता है बीस पच्चीस साल लग जाएँ, मतलब किसी भी टाइम बन सकता है, कुछ भी कोई भी कंट्रोवर्सी आ सकती है, जैसे कि आप सबको पता ही है। लेकिन डेफिनेटली बनेगा, आज नहीं कल बनेगा ज़रूर, बट टाइम टेकिंग है। लेकिन मेरे ख्याल से इसको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। वो कैसे, क्योंकि देखें जो कि हमारे चौधरी सरवर साहब हैं करंट मिनिस्टर, इनका भी नाम आ गया है, पॉलिटिकल में एक बात चली गई है। फिर सेकेंडली जो कि NAB इसमें इन्वॉल्व हो गया है, FIA इन्वॉल्व हो गया, इन्वेस्टिगेशन बहुत एक बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशन है जो कि बहुत टाइम टेकिंग है, बहुत सारी सोसाइटीज़ को इसमें इन्वॉल्व किया गया है, बहुत सारे पॉलिटिकल, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे, मतलब जितने भी रियल स्टेट की काफ़ी सारी, मतलब जो पंगे सामने नहीं भी आने थे उन पंगों को भी सामने लेके आके और चीज़ें इसमें ऐड डाउन हो गई हैं। तो उस वजह से ये चीज़ और मज़ीद मुझे लगता है कि डिले होगी डेफिनेटली। जब इतना बड़ा वो सिचुएशन क्रिएट हो जाए और फिर उसके बाद ये है कि आपको पता ही है कि हमारे पाकिस्तान में कोई चीज़ अगर डिले हो जाए तो कितनी डिले हो जाती है। जो एक इनका जो बैंक था फाइनेंस जो कर रहा था इसको रिंग रोड के मंसूबे को, वो भी भाग गया है। तो जब पैसे नहीं होंगे खान साहब के पास तो चीज़ बनेगी नहीं। तो अब इस सारी चीज़ों को मेरे ख्याल से रैप अप करने में, इनको दोबारा से रीशेड्यूल करने में और दोबारा से एक प्लान को स्टार्ट करने में, आपको पता है हुकूमत की चीज़ें मुश्किल से अल्लाह अल्लाह करके स्टार्ट होती हैं और वो फिर रुक जाएँ तो फिर रुक ही जाती हैं। लेकिन होपफुली हमें उम्मीद तो है कि जल्दी बन जाए, लेकिन जो कि सिचुएशन के हिसाब से हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है हमने आपके साथ शेयर कर दिया। जो अब बात कर लेते हैं इन्वेस्टर्स की, क्योंकि इन्वेस्टर्स का सबसे ज़्यादा रोल है इन सोसाइटीज़ में, इन्वेस्टमेंट उन्होंने की हुई है, ये सोसाइटियाँ उन्हीं की वजह से हैं। तो इन्वेस्टर्स को यहाँ पे क्या सिचुएशन इस टाइम जो कि फेस करनी पड़ रही है, एक तो ये जो कंट्रोवर्सी आई है इसकी वजह से इन्वेस्टर्स जो कि हैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो गए हैं। सेकेंडली कुछ इन्वेस्टर्स जो हैं वो इससे निकलना चाह रहे हैं, क्योंकि अरबों के लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स की हुई थी दो और तीन साल बाद बेनिफिट उठाने की, फिर इनके आपको पता है ब्लॉक्स वगैरह लॉन्च हो रहे थे, अल्लाह अल्लाह करके मुश्किल से लोगों ने सोचा था कि अब कुछ शायद फ़ायदा हो, कुछ इन फाइलों के ऊपर कुछ प्रॉफिट <laughs> लगना शुरू हो। लेकिन इसी के साथ जैसे ही ये सोचा ही था तो अब उल्टा जो कि थोड़ा सा प्रॉफिट का आने का सोचा था, वहीं पे ये नेगेटिविटी आ गई कि मार्केट जो है इस टाइम एक जो ट्रस्ट की जो वो थी ना, वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। ट्रस्ट एक बिल्कुल ज़ीरो नेगेटिविटी की तरफ ये चीज़ें चली गई हैं, क्योंकि आपको पता मार्केट का यही असूल है, जब अगर सोसाइटी या कोई भी इन्वेस्टमेंट्स ऊपर जा रही हो तो सीधी जा ही रही होती है, और अगर वो नीचे डाउन जाना शुरू हो जाए तो वो फिर नीचे ही जाती है और काफ़ी टाइम लगता है उसको वापस स्टेबल होने में। और ये जो कंट्रोवर्सी, जो नेगेटिविटी, इस चीज़ को लेकर फिर हर इन्वेस्टर जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो स्पेशली ज़्यादातर उन्हीं की इन्वेस्टमेंट्स हैं और वो स्पेशली इन चीज़ों से दूर रहते हैं। और जब उनको इस तरह का एक को वो हो जाए तो सब अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो इनमें से वापस निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आजकल तो इन्वेस्टर्स लॉस पे भी बेचने की कोशिश कर रहे हैं कि जितने की ली थी या कम में ही बिक जाए, इस चीज़ से निकल आएँ, वो भी सेल नहीं हो रही उनकी। जी व्यूअर्स, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, ये मेरा तजज़िया था, ये सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, लेकिन ऑन ग्राउंड जो चीज़ें देखी जा रही हैं, जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली तो यही समझ आ रहा है हमें भी। और लेकिन यहाँ पे रात को कुछ और होता है, सुबह कुछ और बातें होती हैं, बट ये कि हम अब मेरा जो अपना तजज़िया था वो आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। आप ही अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू, अपना ओपिनियन है वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है आप इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और डीलर हज़रात से बचें, उनकी बातों से बचें। ऑलरेडी आप लोग बहुत लॉस कर चुके हैं मेरे ख्याल से। अभी अगर आप लोगों को समझ नहीं आती तो फिर आपकी अपनी <laughs> मस्ती है, तो फिर आप खुद ही कुएँ में छलांग लगाना चाहते तो कोई क्या कर सकता है। तो ध्यान से इन्वेस्टमेंट करें, ट्राई करें। मैं हमेशा टिप्स देती हूँ, हमेशा डिफरेंट टॉपिक्स भी शेयर करती हूँ जिसको डीलर हज़रात बिल्कुल लाइक नहीं करते, लेकिन ये है कि आप अगर उसको देखें तो मेरे ख्याल से आप बच सकते हैं, सिक्योर कर सकते हैं अपने इन्वेस्टमेंट्स को और इन टेंशन से बच सकते हैं। इसी के साथ कुर्रतुलैन को दें इजाज़त, मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।